तो आज आप लोग पढ़ेंगे कक्षा 7 गणित का अभ्यास 2b का सेकेंड पार्ट वाला वीडियो आप लोग आज पढ़ेंगे। मतलब दो क्वेश्चन तक का पूरा वीडियो आप लोगों ने देख लिया था, आप लोगों ने पढ़ाई कंप्लीट किया था। तो अब बाकी दो बी का तीसरे नंबर से जो भी क्वेश्चन है, जितना भी क्वेश्चन दिया हुआ है, ये पूरा आप लोग इस वीडियो में पढ़ेंगे। अगर आप लोग नए हों तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए, कमेंट भी कीजिए। और आप लोग डेली अगर ऑनलाइन घर बैठे पढ़ाई करना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा देखिए, एक एक बात ध्यान से समझिए, आपको सारी बातें समझ में आएंगी। तो देखते हैं इसको। थर्ड क्वेश्चन है, दिया हुआ है माइनस वन का power three into minus one का power two into minus one का पावर फिफ्टीन का मान बताइए। तो मान बताइए दिया, तो हम लोग इसको सॉल्व कैसे करेंगे। हमने बताया था रूल में आप लोगों को, पिछले वाले वीडियो में हमने जो इंट्रोडक्शन बताया था, जो रूल हमने बताया था, उसमें बताया था कि अगर आधार बराबर हो, देखिए माइनस एक माइनस एक माइनस एक, सबका आधार बराबर है और गुणा हुआ रहे तो क्या करेंगे, एक आधार को लिखेंगे और घातांकों को जोड़ देंगे। तो वही काम करना है। तो हम लोग लिखेंगे माइनस एक, एक ही आधार लिखेंगे और घातांकों को जोड़ देंगे। तो घातांक है तीन प्लस दो प्लस पंद्रह, तो इसको जोड़ देंगे। अब हम लोग लिखेंगे क्या, यहाँ लिखते हैं माइनस एक का पावर हो जाएगा कितना, ये जोड़ेंगे तो तीन दो पाँच और पंद्रह बीस, तो माइनस एक का पावर बीस। या तो ये आंसर लिख सकते हैं, या तो ये आंसर लिख सकते हैं, नहीं तो माइनस एक गुणे माइनस एक गुणे बीस दिया तो मान बताना, तो माइनस एक को बीस बार लिख के गुणा करके आंसर लिख सकते हैं। तो हम लोग जानते हैं एक का कितना हुई भी बार लिख के गुणा करें तो एक ही होगा, एक गुणे एक करेंगे तो एक ही, एक गुणे एक गुणे एक करेंगे तो एक ही, बीस बार अगर एक को हम लिख के गुणा करेंगे तो एक ही होगा, एक का गुणा एक में करेंगे तो एक होगा। लेकिन चिन्ह माइनस है तो देखिए जब किसी माइनस का अगर सम संख्या लिखना होगा, घातांक अगर सम संख्या होगा तो प्लस हो जाएगा, और घातांक अगर विषम संख्या होगा तो माइनस ही रहेगा। तो ये देखिए सम है तो ये प्लस हो जाएगा, प्लस पहले नहीं लिखा जाता है, और एक हो जाएगा, यही आंसर हो जाएगा। क्योंकि माइनस एक गुणे माइनस एक गुणे ऐसे बीस बार हम लिखें, चाहे सौ बार लिखें, चाहे जितने बार लिखें, एक का गुणा होगा तो एक ही रहेगा। चिन्ह ध्यान देंगे तो अगर सम संख्या होगा तो प्लस, विषम होगा तो माइनस, तो सम है तो प्लस लिख देंगे। यहां देखते हैं चार नंबर क्वेश्चन, देखिए जब हमने बताया था इसका ही मान बताना, जब आधार बराबर हो, देखिए माइनस एक माइनस एक दोनों बराबर हैं और भाग हुआ रहा तो क्या करते हैं, घटाते हैं घातांकों को, पहले में दूसरा घटा देंगे तो लिखेंगे माइनस एक पावर उनचास माइनस पच्चीस, भाग में घटाते हैं। तो अब हम लोग लिखेंगे माइनस एक का पावर उनचास में से पच्चीस घटाएंगे तो चौबीस हो जाएगा। और हम लोग जानते हैं मान बताना है, माइनस एक का चौबीस बार लिख के एक गुणे एक गुणे एक गुणे एक चौबीस बार लिखेंगे और गुणा करेंगे तो एक ही होगा। चिन्ह जब सम संख्या आया तो प्लस हो जाएगा, यानी कि प्लस एक आंसर हो जाएगा, अगर विषम संख्या रहता तो माइनस हो जाता। इसको हल करके देखते हैं। पांच नंबर क्वेश्चन है, तो पहले हमने बताया कि पहले भाग को हल करते हैं फिर गुणा को। तो ये तीन का पावर बारह ऐसे लिख के और गुणा लगा के, अब एक ही देखिए आधार दोनों का बराबर है और भाग हुआ है तो भाग में घटाते हैं, तो एक आधार लिख के सात माइनस पच्चीस कर देंगे। अब देखिए क्या होगा, तीन का पावर बारह गुणे तीन का पावर, ये देखिए पच्चीस में से सात घटाएंगे, चिन्ह हमेशा बड़े संख्या का लगाते हैं, ये ये माइनस पच्चीस है और ये प्लस सात है, तो बड़ा पच्चीस है तो इसका चिन्ह माइनस है तो माइनस लगा घटाएंगे, पच्चीस में से सात घटाएंगे तो हो जाएगा अट्ठारह। अब क्या करेंगे, देखिए अब गुणा वाला हल करते हैं तो आधार जब बराबर होता है और गुणा हुआ रहता है तो घातांकों को जोड़ देते हैं, तो तीन पर पावर बारह और प्लस करके ये जोड़ देते हैं दोनों को, तो प्लस और ये माइनस अट्ठारह तो माइनस अट्ठारह लिखेंगे। अब हो जाएगा देखिए तीन का पावर बारह और प्लस माइनस का गुणा माइनस अट्ठारह, यहाँ आप लिख लेते हैं, इसके बाद से यहाँ लिखते हैं तो देखिए तीन का पावर हो जाएगा, अब घटाएंगे, घटाना हो गया है तो अट्ठारह में से बारह घटाएंगे, चिन्ह माइनस का लगाएंगे, माइनस अट्ठारह में से बारह जाएगा तो छः हो जाएगा, तीन का पावर माइनस छः। अब या तो ये आंसर लिख सकते हैं, नहीं तो हमने बताया है कि माइनस वाले संख्या को अगर नीचे करते हैं तो प्लस में हो जाता है। हमने बताया है कि इसको एक बट्टे करके हमेशा जब माइनस में रहेगा तो एक बट्टे करके तीन का पावर, ये माइनस था तो प्लस हो गया, प्लस छः, तो ऐसे लिख लेंगे, या तो ये आंसर या तो ये आंसर, नहीं तो थोड़ा सा और बढ़ा सकते हैं, एक बटे तीन पर छह का मतलब तीन को ऐसे छह बार लिख के गुणा कर लेंगे तो ये भी आंसर हो जाएगा। तो हो जाएगा एक बटे तीन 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 का गुणा करेंगे तो तीन तीन नौ तीन सत्ताईस तीन इक्यासी इक्यासी तीन दो सौ तैंतालीस और दो सौ तैंतालीस का तीन में गुणा करेंगे तो हो जाएगा, देखिए दो सौ तैंतालीस का तीन में गुणा सात सौ उनतीस, तो ये आंसर हो जाएगा। मान देखिए बताने के लिए कहा है तो घातांक हटाना है, मतलब एकदम पूरा मान निकाल देना है गुणा कर करके, तो ऐसे हमने कर दिया। ये भी आंसर लिख सकते थे, हमने उसको माइनस में है प्लस में बदलने के लिए एक बट्टे तीन पर छह लिख दिया, प्लस हो गया। अब एक बट्टे तीन पर छह का मतलब तीन को हमने छह बार लिख दिया, एक बट्टे और सबका गुणा कर दिया, तो इतना आंसर हो गया। तो ऐसे भी लिख सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो अब छह नंबर क्वेश्चन देखते हैं। अपनी अभ्यास पुस्तिका में रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। दिया है छह नंबर क्वेश्चन में चार क्वेश्चन यहाँ दिया हुआ है, चारों में रिक्त स्थान भरना है कि क्या भरेंगे। तो देखते हैं, यहाँ कह रहा है कि पहला क्वेश्चन चार गुणे चार गुणे चार बीस बार, मतलब ये चार बीस बार लिखा हुआ है, तो हम यहाँ क्या भरेंगे। तो ऊपर देखिए बीस है तो हम यहाँ भर देंगे चार, क्योंकि कह रहा है कि चार कितने बार लिखा हुआ है, बीस बार, तो मतलब चार पर बीस। इसको हिंदी में लिखा हुआ है, इसको मैथ के भाषा में हम लोग ऐसे लिख देंगे चार बीस बार, तो चार पर हम बीस लिख देंगे। यहाँ देखिए हमने रूल में जो बताया हुआ था कि अगर गुणा हुआ रहेगा तो दो चीज ध्यान देते हैं, या तो आधार बराबर होगा या तो आधार बराबर नहीं होगा, घातांक बराबर होगा। तो जब देखिए इसमें आधार बराबर रहता था तो हम घातांकों को जोड़ते थे, यहाँ देखिए घातांक बराबर हैं तो क्या करेंगे, आधारों का गुणा कर देंगे, आठ गुणे सात, मतलब यहाँ देखिए एक ही छह लिखा हुआ है, एक ही छह, आठ सात कर देंगे कितना, छप्पन, हमने रूल में जो बताया था। यहाँ देखते हैं हमने बताया था कि जब आधार बराबर होता है और भाग होता है तो घटाते हैं, और लेकिन हमने लास्ट में जब रूल जो बताया था हमने उसमें बताया था कि जब आधार बराबर नहीं है घातांक बराबर है तो एक ही घातांक लिखते हैं भाग में, और ये आधार को लिख देते हैं नौ बटे नौ बटे पाँच, नौ बटे पाँच, दो बारह है तो एक ही बारह, नौ बटे पाँच हो जाएगा। यहाँ देखिए हमने बताया था दो या दो से अधिक घातांक रहेंगे तो घातांकों का गुणा कर देंगे, तो देखिए एक तीन लिखा हुआ है ये आधार, आठ तीन के चौबीस, घातांकों का हमने गुणा कर दिया चौबीस, तो ऐसे हम भरेंगे। सात नंबर क्वेश्चन, आठ नंबर क्वेश्चन, नौ नंबर क्वेश्चन, ये यही हमने एक ही पास लिख दिया है सबको। और इसमें देखिए चार चार विकल्प दिए हुए हैं, कोई एक सही होगा तो उसी पर हम लोग टिक लगाएंगे। तो हमने बताया था देखिए जब ये गुणा हुआ रहेगा, आधार देखिए दोनों का अलग है और घातांक एक ही रहेगा, तो आधार अलग होगा और गुणा होगा तो दोनों का गुणा कर देंगे और एक ही ऊपर वाला घातांक लिखेंगे। तो देखिए पांच का आठ में गुणा कर देंगे, पांच बटे चालीस और ऊपर एक ही पांच लिखेंगे तो चालीस पर पांच, तो ये वाला सही हो जाएगा। देखिए बाकी सब विकल्प है।
आठ नंबर क्वेश्चन में हम लोग देखेंगे कि एक ही देखिए आधार है और भाग हुआ, जब आधार बराबर होता है एक ही जैसा रहता है तो घातांकों को घटा देते हैं। तो देखिए हम लोग इसको घट यहाँ सॉल्व कर लेते हैं रफ पर, इसको सॉल्व नहीं करना, बस विकल्प ट्रिक लगाना। तो देखिए हम लोग इसको जब सॉल्व करेंगे तो माइनस तीन पर भाग होता है, आधार बराबर होता है तो घटाते हैं, चार में से दो घटाएंगे तो माइनस तीन पर हो जाएगा दो, चार में से दो घटाएंगे तो दो। अब माइनस तीन पर दो का मान क्या है, माइनस तीन गुणे माइनस तीन, इसका मतलब यही तो होता है, माइनस तीन पर दो मतलब माइनस तीन को दो बार लिख देंगे और गुणा करेंगे तो माइनस माइनस का गुणा प्लस और तीन का गुणा तीन में नौ, यानी कि प्लस नौ हो गया। तो प्लस नौ हमारा देखते हैं विकल्प कहाँ है इसमें, तो यहाँ है तीसरे नंबर पर, तो ये लगा देंगे। ये रफ का काम होता है, बस रफ पर चेक करते हैं और इसको विकल्प वाले को केवल विकल्प ट्रिक लगाते हैं। इसको देखिए नौ नंबर दिया, इसका मान निकालना, इसमें कोई रूल नहीं लगा सकते हम लोग, क्योंकि यहाँ देखिए आधार भी अलग है, घातांक यहाँ एक है, यहाँ दो घातांक भी अलग है, यहाँ भी, तो इसको ऐसे हल कर लेंगे सिंपल। चार गुणे पांच पर दो है तो पांच को हम लोग दो बार लिख के गुणा कर लेंगे ऐसे, पांच गुणे पांच, बीच में प्लस है तो प्लस लगाएंगे। यहाँ भी देखिए पांच गुणे चार को दो बार लिख लेंगे, पांच गुणे चार गुणे चार दो बार लिख लेंगे, ऐसे सॉल्व कर लेंगे। देखिए चार पचे बीस पचे सौ और प्लस पांच चौको बीस, बीस चौको अस्सी, एक सौ और अस्सी दोनों प्लस में है तो जोड़ लेंगे तो एक सौ अस्सी होगा। तो हम लोग एक सौ अस्सी इसमें जो होगा, यहाँ चार नंबर क्वेश्चन दिया है तो इस पर टिक लगाएंगे। तो टिक लगाने वाला रफ पर सॉल्व करके देखेंगे और टिक लगाएंगे, जो रूल हमने बताया उसी को ध्यान में रखेंगे, कुछ नहीं है, वही रूल याद होगा, सारा क्वेश्चन आप लोग सॉल्व कर लेंगे घातांक का। बहुत इजी है क्वेश्चन, बस रूल को याद रखना है। वीडियो को आप लोग पूरा देखें, एक एक बात हम क्या कर रहे हैं, बीच बीच में कुछ ऐसी बातें बताते हैं कि आप लोग नहीं सुनेंगे तो समझ में नहीं आएगा आप लोगों को। तो वीडियो को पूरा डिटेल में देखिए क्या हम कह रहे हैं, उसको ध्यान से समझिए और वीडियो को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और शेयर करिए। अब आज आप लोगों का अभ्यास दो का बीस समाप्त हुआ, तो इसके बाद आप लोग अब दो का सी अगले वीडियो में देखेंगे।